हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है Sonam ki rasoi में। आज हम बनाने जा रहे हैं बचे हुए आलू का कुछ नया नाश्ता। तो हम नाम आपको कुछ देर बाद बताएंगे। तो यहाँ पर हमने ले लिया है आलू पराठा का बचा हुआ ये आलू। तो उसमें हमने डाल दिया कटा हुआ गाजर, कटा हुआ हरा धनिया और मैंने ये डाल दिए ताज़ा हरा मटर। हम इस आलू में मिक्स कर देंगे। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनेगा। आप इसे नाश्ते या किसी भी टाइम बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आप ऑफिस भी ले जा सकते हैं, घर में भी खा सकते हैं। कोई मेहमान आए तो उन्हें ये बनाकर खिलाएंगे तो वो बहुत ही खुश होंगे। तो मेरे वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो मैंने आलू के पराठे में अक्सर मैं धनिया डालती हूँ और जीरा और लाल मिर्च, सिर्फ और तीन ही चीज़ें डालती हूँ। और नमक तो सभी कोई डालते हैं स्वाद अनुसार। तो मैंने इन तीनों चीज़ों को अच्छे से भून के पीस लिया था। तो मैंने इस पराठे वाले मसाले में मिलाया था। तो वही मेरा ये आलू बच गया था। तो मैंने सोचा इसका मैं क्या करूँ, हम पराठे खाने का मन नहीं था। तो मैंने कहा, सोचा कि इसका कुछ नया नाश्ता बना लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियाँ रखी थी, तो मैंने काट के इसमें डाल दी। तो वो थी टमाटर, गाजर, मटर, हरा धनिया। मैं इन तीनों चीज़ों को काट लेना बारीक बारीक और डाल देना। और मैंने यहाँ पर एक चम्मच का जुगाड़ किया, मेरे पास ये दो तीन चम्मच पड़ी हुई थी, तो मैं उसको लाई उठाकर और मैंने इससे आइसक्रीम बनाई। आपको लग रही है ना आइसक्रीम? अगर आपको नहीं लग रही है तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा मैं इसको क्या नाम दूँ। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है अरारोट का घोल। आप मैदा, सूजी कुछ कुछ का भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम यहाँ पर कुछ और लाने वाले हैं जिससे और भी हमारा नाश्ता टेस्टी बने। तो यहाँ पर हमने लिया पतली वाली सेवई। तो आप मोटी भी ले लीजिए, लेकिन पतली वाली का कुछ अलग ही टेस्ट आता है। तो मैंने यहाँ पर लिया है सेवई। मैं इस पर जो मैंने आइसक्रीम बनाई है, मैं इसको इसके ऊपर से लगा देती हूँ अच्छे से। तो इससे हमारा नाश्ता बहुत ही कुरकुरा और टेस्टी बनेगा। तो आप लोग प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और ये टेस्टी टेस्टी नाश्ता सबको खिलाइएगा। तो हमने ये आइसक्रीम तैयार कर ली अपनी, देख लीजिए आप। तो मैंने यहाँ पर रख दी एक कढ़ाई, उस पर डाला है मैंने रिफाइंड तेल। तो इसमें हम सेकेंगे अपनी बढ़िया अच्छे से आइसक्रीम, आलू आइसक्रीम। तो हमने यहाँ पर दो आइसक्रीम अपनी डाल दी हैं। अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे भूनना है। जब ये भून जाएंगे तब हम इसे निकाल लेंगे।
हमें इसे अच्छे से उलटते पुलटते सेकना है। तो मैंने इसे चिमटे के साथ इसे पलट दिया है। मैंने खाया, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा था। तो प्लीज़ अगर आपको भी कभी आलू बचे तो यही नाश्ता बनाइएगा, अगर नहीं बचे तब भी ये नाश्ता ज़रूर बनाइएगा। तो एक साइड से हमारे ये आइसक्रीम सेक चुके हैं तो हम इसे पलट देते हैं। मैंने इसे पलट दिया है। एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी दिख रहा है। ये हमारा फ्राई हो चुका है तो हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो आप लोग देख रहे होंगे कितना टेस्टी बना है। तो इसी तरह हमें सारे आइसक्रीम निकाल लेने हैं। मुझे तो आइसक्रीम ही लग रहा था, मैंने कोई नाम नहीं ढूंढा, आइसक्रीम ही मुझे लग रही थी। तो आप लोग प्लीज़ इसे बताइएगा इसका नाम क्या दूँ। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और ये रेसिपी ज़रूर बनाइएगा। इसे सॉस या चटनी के साथ खा सकते हैं गर्मा गर्म। ये देखिए कितना टेस्टी बना है।